लोगों के मन में न सवाल ये रहता है कि अगर मान लो हम जैसे इन बोर्डों का यूज करके क्या एक 5.1 सिस्टम बना सकते हैं या फिर जैसे 7.1 जो सिस्टम होता है डोल भी जो सिस्टम होता है क्या इन बोर्डों का यूज करके हम वो बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं तो तो काफी सारे question रहते हैं लोगों के मन में तो उनी questions को आज clear करने की कोशिस करता हूँ तो वीडियो को पूरा देख लेना ताकि कोई question आपके मन में ना बज़े और सारे के सारे जो आपके doubts हैं वो clear हो जाएं देखो अगर कोई भी आप जैसे 5.1 system बनाते हो या 7.1 system बनाते हो तो मैंने पहले भी काफी वीडियो में बता रखा है कि दो तरीके के होते हैं एक तो अपना जो simple होता है वो होता है जिसके अंदर खाली एक stereo effect रहता है और बीच में अपना subwoofer होता है लेकिन एक जो होता है ज को बोल सकते हैं हम ठीक है तो उसके अंदर क्या होता है कि जो वो amplifier बनता है उसके लिए काफी सारी चीजों की जरूरत पड़ती है तो अगर आप कोई 5.1 system बना रहे हो तो इसकी जो wiring है वो किस तरीके से करनी पड़ेगी क्या क्या इसमें जरूरत पड़ेगी ठीक है तो सब आपके पास speaker है जो tweeter है जो वो कितनी कितनी वोट के हैं तो उसके हिसाब से जो 5 channel है amplifier के वो आपको select करने हैं तो यहां पे जैसे मेरे पास यहां पर रखे हुए हैं 200-200 वोट stereo के यहां पर चार बोर्ड रखे हुए हैं लेकिन इनके अंदर अगर मैं channels की बात करो तो channel इनके मान लो यह stereo word है तो stereo के अंदर दो channel होते हैं तो जैसे एक channel यह हो गया अपना एक यह हो गया दो तीन चार पांच छे साथ और आठ तो आठ चैनल इसके अंदर हो गए हैं तो यहां पर आठ चैनल तो मेरे को speakers के लिए ही मिल गए तो एक channel अब मेरे को यह सब वूफर के लिए ठीक है तो इसमें क्या होगा कि जैसे मेरे को 5.1 बनाना है तो इसके अंदर से मैं एक एक जो पार्ट है या तो मैं एक एक जो अपना board है वो mono select करूँगा कि भाई जैसे 100-100 वोट के मैंने मतलब 5 channel ले लिए ठीक है और एक channel उनके लिए फिर ले लिया कोई 400-500 वोट का सब पूफर के लिए ठीक है इस तरीके से हमें यूज करना होता है उसके बाद क्या होगा फिर उसके बाद उनके लिए जो transformer है या power supply है वो हमें select करनी होती है जैसे हर एक channel के लिए जैसे मानलो की मेरे पास 5 board रखे हूँ है mono speakers के लिए अलग अलग channel के लिए 5 channel के लिए वो रखे के लिए जैसे इसके अंदर मानलो power supply इसके अंदर inbuilt है तो क्या होगा कि हमें अलग से power supply लगाने की जुरूरती इसके अंदर होगी नहीं और जो transformer है transformer से हमें या तो अलग-अलग winding निकलवानी पड़ेगी अलग-अलग board के लिए अगर हम अलग-अलग power supply यूज कर रहे हैं 5 चैनल के अंदर तो उसके अंदर फिर क्या होगा जो winding है वो हमें अलग-अलग निकलवानी पड़ेगी transformer से जिससे की transformer क्या होगा काफी भारी बढ़ कम हो जाएगा और अलग-अलग supply है निकलवा लेंगे तो उसमें काफी अच्छा रहेगा लेकिन अगर एक single supply निकलवाते ह तो उसमें जैसे जो ground loop होता है वो बनने के ज्यादा chances रहते हैं तो इसलिए क्या होता है कि 5.1 अगर बना रहे हो तो अलग-अलग channel के लिए अगर हम अलग-अलग supply यूज़ करते हैं तो उसके अंदर फिर जो wiring है वो ज्यादा हो जाती है तो वो हमें अपने हिसाब से decide करना होता है कि भाई आपको किस तरी किसे wiring करनी है और wiring आपको सही से करनी आती भी है या नहीं आती है ठीक है तो यह सारी चीज़े होती है उसके बाद फिर जो अपना एक अलग channel बच गया mono channel जो की subwoofer के लिए रहता है तो उसको हम अलग से supply देंगे उसके लिए तो फिर अलग ह की जुरूरत पड़ेगी और यहां पर एक चीज और note करनी पड़ेगी कि जो supply है वो प्रोपर है या नहीं है क्योंकि देखो अगर आप इतना पैसा लगा रहे हो किसी चीज़ पर 5.1 बना रहे हो 7.1 बना रहे हो तो उसमें पैसा काफी लग जाता है तो उसमें फिर क्या हो प्रोपर चीज़े नहीं लगाते हो जैसे पावर सप्लाई के अंदर जो कैपेस्टर है वो बढ़िया नहीं लगाए ठीक है कम कैपेस्टर लगा दिये तो यह सारी चीज़े बहुत ही छोटी-छोटी चीज़े होती है जो कि note करने वाली होती है एक music system के अंदर उसके बाद फिर क्या होता है कि इनके लिए कोई 5.1 का जैसे decoder होता है ठीक है decoder होता है या फिर DSP बोल सकते हैं वो लगाना बढ़ता है अगर वो नहीं लगाओगे तो आपको जो 5.1 का जो मजा है वो बिल्कुल भी नहीं आने वाला या फिर जैसे 2.1 जो system बनता है अपना उसके हैं वो लगबग 7000 रुपे से start होता है हाला कि जो चाइना से लोग मंगवाते हैं इंपोर्ट करवाते हैं उनको तो सस्ता भी पड़ जाता होगा लगिन जो high-end quality sound जिसके अंदर होती है वो काफी costly होता है क्योंकि DSP तो साथ में होता ही होता है उसके साथ में फिर फरंट की उसके जो connections की हैं अगर आप एक technician हो अच्छी knowledge रखते हो technical बंदे हो तो आप लोगों को उनके जो connection है वो करने में ज्यादा तकलीफ नहीं होगी लेकिन अगर आपको knowledge ही नहीं किसी चीज़ की तो आप उसके जो connection है वो इतनी आसानी से नहीं कर पाएंगे आप एक जो आपने channels की जरूरत पड़ेगी amplifier को बनाने में लिए उनकी costing उसके बाद फिर जो DSP आएगा मैंने बताया कि साड़े साथ साथ हजार रुपे से start होता है तो उसकी costing तो उसके बाद फिर जो transformer वगएरा रहे गया उसकी costing फिर बनाने की महनत या फिर जो cabinet वगएरा होती है उसके लिए वो बनवाना तो इसमें मतलब कितनी cost आएगी और उसके बाद फिर जैसे मान लो sell करेंगे हम तो उसमें फिर logo का क्या reaction रहेगा ये सारी चीजे सोचने वाली होती है काफी सारे बंदे comment करते रहते हैं कि stereo mono ये तो मतलब कब का हो गया बड़े project पे काम करो 7.1 बनाओ 5.1 बना हैं कि महेंगा है सस्ता है ये है वो है ठीक है अगर 7.1 अगर proper तरीके से बनाता हूं 5.1 अगर proper तरीके से बनाता हूं हर एक चीज को follow करके तो उसमें costing कितनी पड़ेगी क्या लोग फिर उसको ले पाएंगे तो ये सारी चीजे होती है तो लेकिन काम तो देखो उसमें करू हूं 7.1 या 5.1 सिस्टम तो उसके जो आइडियाज है वो मैंने आप लोगों को दे दिये हैं कि किस तरीके से क्या क्या होगा ठीक है तो ये सारी चीजे होती है अगर आपको एक सिस्टम बनाना है अपना तो इस तरीके से आप बना सकते हो लेकिन उसके लिए हर एक चीज को स्लेक्ट करना बहुत जूरी होता है क्योंकि तो 7.1 बना रहे हो तो पैसा मैंने बता दिया बहुत ज्यादा लगने वाला है तो उसके लिए जो स्पीकर होंगे वह भी बहुत ही स्लेक्टीड चीज होगी और जो एम्प्लिफायर के जो बोर्ड है या एम्प्लिफायर जो यूज करोगी जो चैनल यूज करोगे उनकी जो फ्रिक्वेंसियां है वो भी आपको बिल्कुल मैच करके लगाने ही पड़ेंगी तब जाके आपको एक जो साउंड मिलती है डोल भी साउंड होती है या फिर जो 3D साउंड होती है उसका एक प्रोपर रजल्ट आप लोगो के मन में तो वह भी कोमेंट बॉक्स में जरूर छोड़ना मैं रिपलाई करने की कोशिस करूंगा या फिर कंप्लीट वीडियो ही आप लोगों के लिए आ जाएगी तो मिलेंगे नेक्ट वीडियो में गाईस तब तक के लिए बाबाए टेक केर